Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, मेरा चैनल पसंद आए तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, आज हम पिछले वीडियो के ही प्रश्नों को आगे करेंगे, ठीक है। हमने छप्पन तक प्रश्न कर लिए थे, सत्तावन से हम फिर से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारा विषय था ज्ञान, निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा के संत। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सत्तावनवें प्रश्न से। सत्तावनवा प्रश्न है दोस्तों हमारा, जम्बनाथ, जम्बनाथ का प्रसिद्ध समाधि स्थल, समाधि स्थल पूछ रहे हैं जम्बनाथ, ठीक है। तो याद रखिए दोस्तों, प्रसिद्ध जम्बा समाधि स्थल कहाँ पर था? संभराथल में, संभराथल, संभराथल, ठीक है, जम्बनाथ का समाधि स्थल। तो यहाँ पर कुछ प्रश्न आपको समाधि स्थल से भी जुड़े हुए मिलेंगे, उनकी मृत्यु से भी जुड़े हुए मिलेंगे गुरुओं की, तो आप उन पर भी ध्यान दीजिए, ठीक है। प्रश्न अट्ठावनवा दोस्तों, जम्बनाथ, जम्भनाथ ने अपने मत का प्रचार करने के लिए किस संप्रदाय की स्थापना की थी? तो दोस्तों विष्णुई संप्रदाय, विष्णुई संप्रदाय की स्थापना की थी जम्भनाथ ने, ठीक है, याद रखिए। प्रश्न उनसठ, ठीक है, प्रश्न उनसठ है दोस्तों हमारा, कबीर दास की मृत्यु स्थल कौन सा है? कबीर दास का मृत्यु स्थल कौन सा है? तो दोस्तों मगहर, मगहर में हुई थी कबीर दास की मृत्यु। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न साठ, सुंदरदास का मृत्यु स्थल कौन सा है? तो सुंदरदास की मृत्यु कहाँ हुई थी दोस्तों? सांगानेर, सांगानेर में, ठीक है, सुंदरदास की मृत्यु हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये देख लीजिए साठवां प्रश्न अच्छे से, सुंदरदास की मृत्यु कहाँ हुई थी? सांगानेर में। प्रश्न इकसठ है दोस्तों, निरंजनी संप्रदाय, निरंजनी संप्रदाय का मुख्य केंद्र कौन सा था? तो दोस्तों डीडवाना, डीडवाना कहाँ पर है ये? राजस्थान में, ठीक है, तो राजस्थान में था निरंजनी संप्रदाय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न बासठवां दोस्तों, निरंजनी संप्रदाय कहाँ प्रचलित था? तो दोस्तों ओडिशा, ओडिशा आज के वर्तमान समय में ओडिशा कहा जाता है और प्राचीन समय में इसे उड़ीसा कहा जाता था, ठीक है, याद रखिए दोनों एक ही चीज है। तो निरंजनी संप्रदाय प्रचलित था कहाँ पर? ओडिशा में, ठीक है। प्रश्न तिरसठ है, निरंजनी संप्रदाय के मूल प्रवर्तक कौन है? तो दोस्तों हरिदास निरंजनी, हरिदास निरंजनी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। तो इनके इस संप्रदाय के मूल प्रवर्तक को लेकर काफी विवाद हैं, लेकिन जो अधिकांश लोगों का मत है तो वो हरिदास निरंजनी को ही मानते हैं, ठीक है, तो इन्हीं के पक्ष में है। तो आगे चलते हैं, प्रश्न चौसठ है दोस्तों, सखी संप्रदाय, सखी संप्रदाय के मूल प्रवर्तक कौन है? तो इसके भी मूल प्रवर्तक हरिदास निरंजनी हैं, ठीक है। तो सखी संप्रदाय तो निरंजनी संप्रदाय की शाखा थी या इसी तरह से, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए कि निरंजनी संप्रदाय पूछा जाए तो भी हरिदास, और सखी संप्रदाय पूछा जाए तो भी हरिदास निरंजनी। आगे चलते हैं दोस्तों, प्रश्न पैंसठ, प्रश्न पैंसठ है, हरिदास निरंजनी के दो मुख्य शिष्य कौन से थे? तो दोस्तों पूछा हुआ क्वेश्चन है ये एग्जाम में, नारायण दास और रूपदास। नारायण दास और रूपदास हरिदास निरंजनी के दो मुख्य शिष्य थे। प्रश्न छियासठवां है दोस्तों, प्रसिद्ध संगीतकार हरिदास निरंजनी, प्रसिद्ध संगीतकार, देखिए दोस्तों दोस्तों क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो हरिदास निरंजनी एक प्रसिद्ध संगीतकार भी रहे हैं, ठीक है, ये इनकी एक और विशेषता है। तो संगीत के क्षेत्र में किसके गुरु थे? तो तानसेन के गुरु थे कौन? हरिदास निरंजनी, ठीक है, याद रखिए। प्रश्न सड़सठ, हरिदास निरंजनी की रचनाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों अष्टपदी, अष्टपदी एक बार देख लीजिए अच्छे से, स्क्रीन दिखाती हूँ मैं आपको। प्रश्न सड़सठ दोस्तों, हरिदास निरंजनी की रचनाएं कौन सी हैं? तो अष्टपदी जोग ग्रंथ, अष्टपदी जोग ग्रंथ, ब्रह्म स्तुति, हंस प्रबोध ग्रंथ, निरक निरपख मूल ग्रंथ, निरपख मूल ग्रंथ, पूजा जोग ग्रंथ, समाधि जोग ग्रंथ, संग्राम जोग ग्रंथ, ठीक है। तो आप देख लीजिए एक बार स्क्रीन पर आपके सामने है सभी रचनाएं, तो ये सभी हरिदास निरंजनी की प्रमुख रचनाएं हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न अड़सठ, प्रश्न अड़सठवां है दोस्तों, दादू दयाल का प्रसिद्ध सत्संग स्थल कौन सा है? तो याद रखिए इनके सत्संग जहाँ पर होते थे वो स्थान पूछा जा रहा है, तो दादू दयाल, ठीक है। इन सबके जन्म तिथियों के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया दोस्तों। आप मेरे पिछले वीडियो को देख लीजिए, भक्ति काल के शुरुआती वीडियो, आपको वहाँ से सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है, जन्म और मृत्यु तिथियों के बारे में, ठीक है। अभी हम देखते हैं दादू दयाल का प्रसिद्ध सत्संग स्थल कौन सा है? तो दोस्तों अलख दरीबा, अलख दरीबा, याद रखिए, ठीक है। प्रश्न उनहत्तर, प्रश्न उनहत्तर, दादू दयाल का संबंध किस संप्रदाय से था? तो दोस्तों दादू दयाल का सं, कौन से संप्रदाय से संबंध था? ब्रह्म संप्रदाय कहो या पर ब्रह्म संप्रदाय कहो, ठीक है, दोनों बात एक ही है, ठीक है। तो कहीं कहीं कंफ्यूज करने के बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं हमेशा स्टूडेंट्स कि ये कब आ गया, ये कहाँ से पूछ लिया, ठीक है, ये सारी चीजें एक ही हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो ब्रह्म संप्रदाय और या पर ब्रह्म संप्रदाय से दादू दयाल का संबंध था। प्रश्न सत्तरवा दोस्तों, दादू दयाल के शिष्य कौन थे? तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिए, शिष्य परंपरा आ गई यहाँ पर। तो रज्जब, ठीक है, रज्जब, सुंदरदास, प्रागदास और जन गोपाल। रज्जब, सुंदरदास, प्रागदास और जन गोपाल, ये सभी कौन थे? दादू दयाल के शिष्य। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न इकहत्तर दोस्तों, इकहत्तरवां प्रश्न है हमारा, दादू के दो उत्तराधिकारी पुत्रों का नाम क्या है? दादू के दो उत्तराधिकारी पुत्रों का नाम क्या है? तो दोस्तों गरीबदास और मिस्किन दास, गरीबदास और मिस्किन दास, ये दादू दयाल के दो उत्तराधिकारी हैं और जो कि इनके पुत्र भी हैं, ठीक है। तो याद रखिए दोस्तों, ठीक है, गरीबदास और मिस्किन दास। अगला प्रश्न है प्रश्न बहत्तर, दादू दयाल की वाणियों का सर्वप्रथम संपादन, सबसे पहले संपादन इनकी वाणियों का इनके किन दो शिष्यों ने किया था? तो दोस्तों याद रखिए संतदास और जगन दास, ठीक है, संतदास और जगनदास। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है, तो इसको आप अच्छे से समझ लीजिए और कर लीजिए। उत्तराधिकारी की बात की जाएगी तो इनके दो पुत्र थे, कौन? गरीबदास और मिस्किन दास, ठीक है। और वहीं अगर इनके वाणियों के संपादकों की बात की जाएगी तो इनके दो शिष्य थे, कौन कौन? संतदास और जगन दास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है तिहत्तरवां प्रश्न दोस्तों, संतदास और जगनदास ने दादू दयाल की वाणियों का संपादन किस नाम से किया? तो दोस्तों Harde Bani, most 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 important question है दोस्तों, ठीक है। हरडे बाणी, हरडे बाणी नाम से संतदास और जगन जगनदास ने दादू दयाल की वाणियों का संपादन किया, ठीक है, याद रखना दोस्तों, आया हुआ क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न चौहत्तर, चौहत्तरवां प्रश्न है दोस्तों, दादू दयाल की रचनाओं का प्रमाणिक संकलन, ध्यान रखना प्रमाणिक संकलन की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो किसने और किस नाम से किया, किसने और किस नाम से? तो परशुराम चतुर्वेदी ने किया पहली बात, ठीक है, और नाम क्या दिया उसे अपने संकलन को? दादू दयाल, ठीक है। तो परशुराम चतुर्वेदी ने दादू दयाल नाम से दादू दयाल की रचनाओं का प्रमाणिक संकलन किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पिचहत्तरवां प्रश्न है दोस्तों हमारा, रज्जब ने, रज्जब ने पुनः यानी कि फिर से हरडे बाणी का संपादन किया, यानी कि पहले किसने किया था हरडे बाणी का संपादन? अभी मैंने बताया था आपको लास्ट इनके दो शिष्यों ने, ठीक है, और फिर से रज्जब ने कर दिया तो हरडे बाणी का संपादन इन्होंने इसको नया शीर्षक दिया। तो क्या शीर्षक दिया? ठीक है, तो अंगवधु, अंगवधु। और प्रमाणिक संकलन जो तैयार किया था वो किसने? परशुराम चतुर्वेदी ने, ठीक है। तो इस तरह से इनके सम, इनकी रचना का जो संपादन हुआ है, ठीक है, तो उसकी बात हो रही है यहाँ पे, किसने किसने किस नाम से किया, तो आप याद रखिए। तो रज्जब ने जो किया था तो इन्होंने अंगवधु नाम दिया और परशुराम चतुर्वेदी ने दादू दयाल नाम दिया, ठीक है। और इससे पहले जो इनके दो शिष्य थे मैंने आपको बता ही दिया है उन्होंने क्या नाम दिया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न छिहत्तर, छिहत्तरवां प्रश्न है दोस्तों, अंगवधु, अंगवधु नामक प्रसिद्ध काव्य संग्रह किसका है? तो दोस्तों दादू दयाल का, ठीक है, अभी हमने पढ़ा और रज्जब ने ये नाम दिया था। तो आगे है प्रश्न सतहत्तर, ठीक है, दादू दयाल के उपदेशों से कौन प्रभावित था? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, अकबर। अकबर प्रभावित था किसके उपदेशों से? दादू दयाल के उपदेशों से। प्रश्न अठहत्तर है दोस्तों हमारा, दादू दयाल के साहित्य की सबसे प्रमुख विशेषता क्या है? तो दादू दयाल के साहित्य की सबसे प्रमुख विशेषता है कि ये सरल और बोधगम्य है, सरल और बोधगम्य है, ठीक है, याद रखना दोस्तों, ठीक है। इनका साहित्य कैसा है? सरल और बोधगम्य, ठीक है, याद रखना दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है उनहत्तरवां प्रश्न, ठीक है, उनहत्तरवां प्रश्न है हमारा, एक मिनट दोस्तों, ठीक है, उनहत्तरवां प्रश्न है हमारा, दादू दयाल किसके मतानुयायी थे? दादू दयाल किसके मतानुयायी थे? तो दोस्तों कबीर के मतानुयायी थे। कौन? दादू दयाल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न अस्सी, अस्सीवा प्रश्न है दोस्तों, दादू दयाल का प्रसिद्ध मृत्यु स्थल कौन सा है? तो दादू दयाल का मृत्यु स्थल है दोस्तों भराने, भराने, ठीक है, कहाँ पर है ये? राजस्थान में, ठीक है, याद रखना भराने राजस्थान में। प्रश्न इक्यासी, बाबा लाल, ठीक है, प्रश्न इक्यासी, बाबा लाल ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? तो दोस्तों बाबा लाल ने बाबा लाली संप्रदाय की स्थापना की थी, ठीक है, बाबा लाली संप्रदाय इनके ही नाम से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न बयासी दोस्तों, बयासीवा प्रश्न है, बाबा लाली संप्रदाय की स्थापना कहाँ हुई थी? ठीक है, बाबा लाली संप्रदाय की स्थापना हुई गुरुदासपुर में, गुरुदासपुर में, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न है तिरासीवा प्रश्न, बाबा लाल के गुरु कौन थे? तो दोस्तों गगन चिश्ती, गगन चिश्ती किसके गुरु थे? बाबा लाल के गुरु थे। प्रश्न चौरासी है दोस्तों, बाबा लाल की रचनाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों असरारे, असरारे बाबा लाल की रचनाएं हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, इस प्रश्न को फिर से देख ली देख लीजिए दोस्तों। चौरासीवा प्रश्न है, बाबा लाल की रचनाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों असरारे मार्फत और नादी रू निकात। असरारे मार्फत और नादी रू नादिरू निकात, ठीक है, ये दोनों बाबा लाल की रचनाएं हैं। आगे देखते हैं, पिचासीवा प्रश्न है दोस्तों हमारा, बाबा लाल कृत असरारे मार्फत, बाबा लाल कृत असरारे मार्फत में किसका वार्तालाप संग्रहित है? तो दोस्तों बाबा लाल और दारा शिकोह का, बाबा लाल और दारा शिकोह का वार्तालाप संग्रहित है किसमें? असरारे मार्फत में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न छियासी, ठीक है, छियासीवा प्रश्न है दोस्तों हमारा, संत कवियों में महिला संत साधिका, महिला संत साधिका कौन थी? तो दयाबाई, सहजोबाई, बाबरी साहिबा। दयाबाई, सहजोबाई, बाबरी साहिबा। तो ध्यान रखिए संत महिला की बात हो रही है, महिला साधिकाएं, ठीक है, तो सहजोबाई, दयाबाई और बाबरी साहिबा, ठीक है। बाकी सगुण में हम मीरा और आंडाल के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक। आगे और देखिए, मीरा आंडाल का भी नाम याद रखिए, ठीक है। तो जो भी ऑप्शन में आए तो आप करेक्ट लगाते चलना। प्रश्न छियासी के बाद सतासी, अक्षर अनन्य, अक्षर अनन्य किसके गुरु थे दोस्तों? छत्रसाल के गुरु थे अक्षर अनन्य, ठीक है। प्रश्न अठासी, रज्जब का पूरा नाम क्या था दोस्तों? तो रज्जब का पूरा नाम था रज्जब अली, रज्जब अली। प्रश्न नवासी दोस्तों, रज्जब की रचनाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों सत्संगी, अंगवधु। आगे देख लेते हैं, प्रश्न नवासी है दोस्तों, रज्जब की रचनाएं कौन सी हैं? तो रज्जब की रचनाएं हैं सत्संगी और अंगवधु, सत्संगी और अंगवधु रज्जब की रचनाएं हैं। प्रश्न नब्बे है दोस्तों, रज्जब की रचनाएं किस में संकलित हैं? तो दोस्तों रज्जब वाणी में संकलित हैं रज्जब की रचनाएं। प्रश्न इक्यानवे, प्रश्न इक्यानवे है, रज्जब ने किस लेखन शैली का प्रयोग किया है? तो दोस्तों दृष्टांत शैली का प्रयोग किया है रज्जब ने, ठीक है, याद रखिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न बानवे, प्रश्न बानवे है हमारा, संत शेख फरीद, संत शेख फरीद को अन्य किन नामों से जाना जाता है? तो दोस्तों शाह ब्रह्म, शाह ब्रह्म, इब्राहिम शाह और शंकरगंज, ठीक है, फिर से सुन लीजिए, शाह ब्रह्म, इब्राहिम शाह और शंकरगंज, इन तीनों नामों से शेख फरीद को जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर।
प्रश्न तिरानवे है दोस्तों हमारा, मलूक दास की रचनाएं कौन सी हैं? मलूक दास, ठीक है, अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, ठीक है, ये पंक्ति आपने पढ़ी होगी मेरे पिछले वीडियो में, अपनी किताबों में भी पढ़ी होगी, इंपॉर्टेंट है, सही है ना। तो मलूक दास की रचनाएं पूछी जा रही हैं, तो ज्ञान बोध, रत्न खान, रत्न खान यहाँ लिखा हुआ रत्न खान है ये, ठीक है। ज्ञान परोधी, राम अवतार लीला, ज्ञान बोध रत्न खान, ज्ञान परोधी राम अवतार लीला, ज्ञान बोध रत्न खान, ज्ञान परोधी राम अवतार लीला, ये सभी मलूक दास की रचनाएं हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। बाकी प्रश्न चौरानवे, प्रश्न चौरानवे हमारा है दोस्तों, मलूक दास के दो प्रसिद्ध ग्रंथ कौन से हैं? ठीक है, तो मलूक दास के दो प्रसिद्ध ग्रंथ बताने हैं, एक तो ज्ञान बोध, दूसरा राम अवतार लीला। ज्ञान बोध और राम अवतार लीला ये ज्यादा प्रसिद्ध ग्रंथ हैं, ठीक है, याद रखना दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न पिचानवे दोस्तों, प्रश्न पिचानवे, मलूक दास की रचनाएं, मलूक दास की रचना ज्ञान बोध में किसका वर्णन है? तो दोस्तों ज्ञान, भक्ति और वैराग्य, ज्ञान भक्ति और वैराग्य का वर्णन है मलूक दास की रचना ज्ञान बोध में। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न छियानवे, मलूक दास की रचना राम अवतार लीला, राम अवतार लीला में किसका वर्णन है? तो दोस्तों रामायण की कथा का वर्णन है मलूक दास की रचना राम अवतार की लीला में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न सत्तानवे, प्रश्न सत्तानवे दोस्तों, सुंदरदास की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? सुंदरदास की प्रमुख रचना कौन सी है? तो दोस्तों ज्ञान समुद्र, ठीक है, और सुंदर विलास, ठीक। तो सुंदर विलास तो पूछी ही पूछी जाती है, ठीक। तो याद रखिए सुंदरदास की प्रमुख रचनाओं की जब बात करते हैं तो ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न अट्ठानवे दोस्तों, सुंदरदास की कविता की भाषा क्या है? ठीक है, तो इसकी इनकी कविता की भाषा कैसी है ये पूछा जा रहा है, तो कलात्मक है और परिमार्जित भाषा है, कलात्मक और परिमार्जित भाषा है, ठीक है दोस्तों, याद रखिए। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है दोस्तों सुंदरदास, प्रश्न निन्यानवे, निन्यानवे, ठीक है, सुंदरदास ने गेय पद और दोहे के अलावा किसमें रचनाएं की हैं? तो गेय पद में तो की है और दोहे में भी की है, तो इसके अलावा कवित्त और सवैया छंद में इन्होंने अपनी रचनाएं की है, कवित्त और सवैया छंद, ठीक है, याद रखिए। प्रश्न सौ, ठीक है, प्रश्न सौ या कहो या एक सौ कहो, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम्स में आया हुआ है, इसलिए याद रखिए आप। सुरती पूछा जाता है कि सुरती से क्या आशय है या क्या अभिप्राय है, तो सुरती से आशय यह है कि आनंद का अनुभव। तो जब भी किसी मनुष्य को आनंद का अनुभव होता है तो उसे सुरती कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। आनंद का अनुभव देख लिया आपने।
अब देखिए नृत्य, ठीक है, तो प्रश्न 101, प्रश्न 101, नृत्य क्या है? तो नृत्य से क्या आशय है? तो दोस्तों जगत प्रपंच से विरक्ति, जगत प्रपंच से विरक्ति, यानी कि जब इस संसार से और इस संसार की इस मोह माया से जब हमें विरक्ति हो जाती है तो उसे नृत्य कहते हैं, और जब हम इस संसार में आनंद का अनुभव करते हैं तो वो सुरति होता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है दोनों, और दोनों ही एक दूसरे के विपरीत हैं, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, इसको कर लेना अच्छे से। अगला प्रश्न है 102, प्रश्न 102, निर्गुण पंथ में सर्वाधिक शास्त्रक और शिक्षित संत कौन थे? ठीक है, निर्गुण पंथ में पूछा जा रहा है, निर्गुण पंथ, इस पूरे पंथ में सबसे ज्यादा शास्त्रज्ञ और शिक्षित संत कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो संत सुंदर दास, संत सुंदर दास, और इन्हीं की रचना है सुंदर विलास, इन्हीं के नाम से याद रखना। ठीक है, तो ज्ञानबोध और सुंदर विलास अभी हमने पिछले प्रश्न में पढ़ा था, याद रखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न 103, प्रश्न 103 है हमारा, संत जगजीवन दास ने किस संप्रदाय का प्रवर्तन किया था? तो दोस्तों सत्यनामी संप्रदाय, सत्यनामी संप्रदाय का प्रवर्तन किया था किसने? संत जगजीवन दास ने। ठीक है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा 104वां प्रश्न। ठीक है, संत जगजीवन दास ने जग संत जगजीवन दास के तीन प्रधान ग्रंथ कौन से हैं? तो दोस्तों इनके तीन प्रधान ग्रंथ हैं हमारे ज्ञान प्रकाश, महाप्रलय, प्रथम ग्रंथ। ज्ञान प्रकाश, महाप्रलय, प्रथम ग्रंथ, ये सभी संत जगजीवन दास के प्रधान ग्रंथ हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न 105, प्रश्न 105, संत जगजीवन दास ने किसकी उपासना को धर्म माना है? तो दोस्तों निर्गुण ब्रह्म की उपासना को, निर्गुण ब्रह्म की उपासना को संत जगजीवन दास ने क्या माना है दोस्तों? धर्म माना है। ठीक है, तो प्रश्न 106, प्रश्न 106, संत जगजीवन दास के दो प्रमुख शिष्यों के नाम बताने हैं। तो इनके जो दो प्रमुख शिष्य थे वो कौन थे? गोविंद साहब, गोविंद साहब या भीखा साहब। ठीक है, गोविंद साहब, भीखा साहब। ठीक है, ये दो संत जगजीवन दास के दो प्रमुख शिष्य हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, प्रश्न 107 दोस्तों, प्रश्न 107 है हमारा, दुरसाजी आड़ा की भक्तिकालीन वीर काव्य कृति कौन सी है? तो दुरसाजी आड़ा की भक्तिकालीन वीर काव्य कृति जिसमें महाराणा प्रताप का यशोगान हुआ है, जिसमें महाराणा प्रताप का यशोगान हुआ है, तो दोस्तों वो है विरुद्ध छिहत्तरी काव्य, विरुद्ध छिहत्तरी काव्य। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखना। प्रश्न 108, प्रश्न 108, ठीक है, संतों ने नारी के किस रूप की निंदा की है? ठीक है, याद रखना, नारी के किस रूप की, तो दोस्तों नारी के कामिनी रूप की निंदा की है किसने? संतों ने, ठीक है, नारी के कामिनी रूप की निंदा की है संतों ने। याद रखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैं भूल गई थी इसको पिछले वीडियो में, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर रखा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न 109, प्रश्न 109, उदासी संप्रदाय, उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो दोस्तों श्रीचंद, श्रीचंद उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। प्रश्न 110, प्रश्न 110 है दोस्तों, साधो संप्रदाय, साधो संप्रदाय इसके जनक कौन है? तो वीर भानु, वीर भानु साधो संप्रदाय के जनक हैं। प्रश्न 111, प्रश्न 111 है दोस्तों, साधो संप्रदाय, साधो संप्रदाय का केंद्र स्थल कौन सा है? तो दोस्तों साधो संप्रदाय का केंद्र स्थल है फर्रुखाबाद, ठीक है, उत्तर प्रदेश। तो फर्रुखाबाद याद रखना दोस्तों, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, हमारे सभी प्रश्न निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा के संबंध में यही समाप्त होते हैं, ठीक है। बाकी मिलेंगे सगुण से संबंधित कुछ प्रश्नों के साथ आपके सामने अगले वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।